Now students come to the page number 34, unit number 7, sounds. यहाँ पर हम साउंड्स सीखेंगे। अच्छा, पार्ट ए है say the word write the sound. Word को बोलें और साउंड को राइट करें। वर्ड्स हमारे पास हैं claw, plant, clone, please, climb, plaster, play, clamp, plate, clean, plop और क्लैप। अब हमारे पास देखिए दो लेटर्स हैं सी और एल, और इसका साउंड क्या होगा? कल, ठीक है। और आगे देखिए दो लेटर्स हैं फिर पी और एल, इसका साउंड क्या होगा? पल। तो सी एल जो है ये कल साउंड देगा। हम देखते हैं इससे कौन कौन से वर्ड्स बनते हैं, जैसे कल, क्लॉ, जैसे क्लैम्प, क्लाइंब, क्लीन और क्लैप। ये सारे कल साउंड दे रहे हैं, तो हम इनको सी एल साउंड यानी कल साउंड में लिखेंगे। उसके बाद है पी एल, पल। तो यहाँ पर हम देखते हैं कौन सा वर्ड यहाँ पर आएगा, जैसे plant, please, plaster, play, plate और प्लॉप। ये जो है हम पी एल यानी पल साउंड में लिखेंगे, ठीक है। आपको इसकी समझ आ गई है। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। B part, name and colour, use the words from activity A. हमने क्या करना है, नेम लिखने हैं इन पिक्चर्स के और इनमें कलर भरने हैं, और इसके लिए नेम्स लिखने के लिए हमने एक्टिविटी ए से हेल्प लेनी है। अब देखिए फर्स्ट पे हमारे पास क्या पिक्चर है, प्लांट। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, प्लांट, और इसमें कलर फिल करेंगे। उसके बाद है क्लॉन, क्या वर्ड आएगा, क्लॉन, क्लॉन लिखेंगे और इसमें कलर फिल करेंगे। थर्ड पे क्या है, क्लॉ, क्लॉ, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ, क्लॉ, और इसमें कलर फिल करेंगे। नेक्स्ट पिक्चर है हमारे पास क्लैप, क्लैप, तो क्लैप लिख के हम इसमें कलर फिल करेंगे। नेक्स्ट देखिए हमारे पास क्या है, प्लेट, प्लेट लिखेंगे और कलर फिल करेंगे। नेक्स्ट है क्लाइंब, सो हम लिखेंगे क्लाइंब और इसमें कलर फिल कर देंगे। पार्ट सी है लिसन एंड स्पेल, यानी लिसन सुने एंड स्पेल और स्पेलिंग लिखें। इसमें क्या करना है बेटे, आपने स्टोरी में से 10 डिफ़िकल्ट वर्ड्स लेने हैं, उसके स्पेलिंग अच्छी तरह लर्न करने हैं, उसके बाद मम्मा की हेल्प से इस पार्ट को सॉल्व करना है। वो आपको डिक्टेट करवाएंगे और आप यहाँ पर राइट करेंगे, ठीक है। आप इस सारे पेज की प्रैक्टिस करनी है और इसको अच्छे से लर्न करना है। Thank you.